तो भाइयों फाइनली Realme ने अपना नंबर सीरीज यानी 11 सीरीज को आज ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है दोस्तों। इस सीरीज में तीन नया स्मार्टफोन को लॉन्च किया है और ये तीनों स्मार्टफोन जो है Realme 11, 11 Pro और 11 Pro Plus, तीनों स्मार्टफोन दोस्तों 5G के साथ लॉन्च किया गया है। तीनों स्मार्टफोन में फीचर्स काफ़ी अच्छा दिया है, लेकिन जो प्राइस में निकल के आया है सच में मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लगा, क्योंकि यहाँ पर प्राइस तीनों स्मार्टफोन का काफ़ी कम रखा है। आज के इस वीडियो में बताऊंगा प्राइस कितना रखा है, फीचर्स वगैरह ये तीनों स्मार्टफोन में क्या-क्या अलग मिलता है और साथ में डिजाइन वगैरह कैसा है, सब कुछ बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो, उससे पहले लाइक का टारगेट 700 रखते हैं दोस्त, कंप्लीट करवा दो। तो भाई सबसे पहले हम लोग Realme का 11 Pro और 11 Pro Plus के बारे में जान लेते हैं। दोनों फोन का जो डिजाइन है दोस्तों बहुत ही सिमिलर सा है, जो कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हो। भाई मिलता जुलता आपको डिजाइन देखने को मिलेगा, डिजाइन में कुछ चेंज नहीं है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ फीचर्स में आपको 11 Pro और 11 Pro Plus में आपको चेंज देखने को मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर दोनों ही फोन में कर्व AMOLED display मिलता है दोस्तों। दोनों ही फोन में आपको 120 हर्ट्ज का refresh rate भी मिल जाता है। दोनों ही फोन में आपको 550 निट्स का ब्राइटनेस मिलता है। दोनों ही फोन में आपको सेंटर पंच होल भी देखने को मिल जाता है, यानी दोनों ही फोन में डिस्प्ले आपको सेम देखने को मिलता है दोस्तों। और साथ ही साथ अगर बात करते हैं यहाँ पर एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो दोनों ही फोन आया है एंड्रॉइड 13 के साथ और दोनों ही फोन में आपको सेम चिपसेट मिलता है दोस्तों। MediaTek Dimensity 7050 चिपसेट यहाँ पर यूज किया गया है और यह चिपसेट मिलता जुलता आपको डायमेंसिटी 1080 का जैसा ही है दोस्तों। दोनों ही फोन में यहाँ पर L P D D R four X RAM है, दोनों ही फोन में U F S two point two का स्टोरेज है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कैमरा सेंसर में आपको डिफरेंस मिलता है। आपको यहाँ पर Realme 11 Pro जो आया है दोस्तों उसमें आपको 108 प्लस 2 मेगापिक्सल का ड्यूल रियर कैमरा मिलता है, जहां पर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो Realme 11 Pro Plus आया ना, वहां पर आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का एक अलग से सेंसर मिलता है और 32 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कैमरे में नहीं, आपको बैटरी डिपार्टमेंट में भी चेंज देखने को मिलता है, क्योंकि दोनों फोन आता है पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ। लेकिन दोस्तों Realme 11 Pro जो आता है ना, वो 67 वाट का चार्जर के साथ आता है और Pro Plus जो आता है वो 100 वाट का चार्जर के साथ आपको देखने को मिलता है। तो ये दो चीज आपको चेंज देखने को मिलता है। लेकिन अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस में भी चेंज रखा है दोस्तों, जो कि Realme 11 Pro जो आया है दोस्तों 5G के साथ इक्कीस हजार तीन सौ के आसपास इसका प्राइस रखा गया है। और साथ में दोस्तों यहाँ पर Pro Plus जो आया है 24,800 के आसपास, यानी 25,000 के अंदर लॉन्च किया गया है दोस्तों। और दोनों ही फोन का जो प्राइस निकल के आया है ये मुझे सच में काफी अच्छा लगा, सही प्राइस में ये दोनों फोन को लॉन्च किया गया है दोस्तों। लेकिन जो Realme 11 आया है वो भी 5G के साथ आया है, वहां पर भी आपको AMOLED display मिलता है दोस्तों फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ। लेकिन वहां पर आपको 90 हर्ट्ज का refresh rate मिलता है, कर्व आपको नहीं मिलता है, फ्लैट सा आपको AMOLED मिल जाता है। और यहाँ पर MediaTek Dimensity six zero टू जीरो का आपको चिपसेट मिलता है, जो कि एक नया चिपसेट है दोस्तों, जो कि आपको Realme 11 में मिलता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, थर्टी थ्री वाट का चार्जर दिया गया है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का ड्यूल रियर कैमरा को यूज किया गया है, आठ मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है Realme 11 में दिया गया है दोस्तों। और इसका प्राइस अठारह हजार नौ सौ के आसपास यानी उन्नीस हजार के अंदर इसको लॉन्च किया गया है दोस्तों। और ये सारे स्मार्टफोन, तीनों स्मार्टफोन फिलहाल आज ऑफिशियली चाइना पे लॉन्च किया गया है दोस्तों। और चाइना पे ये प्राइस रखा है इंडियन मनी में कन्वर्ट करके मैंने आपको बताया। बहुत ही जल्द ये तीनों स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में भी आ रहा है, क्योंकि टीज करना स्टार्ट कर दिया है। शायद एक से दो हफ्ता या फिर ज्यादा से ज्यादा तीन हफ्ते के अंदर ये फोन इंडिया पे भी लॉन्च होगा। और अगर ये सारे फीचर्स के साथ आता है तो एक्चुअली में काफी तबाही मचाने वाला है। लेकिन आपको डिजाइन और फीचर्स कैसा लगा और प्राइस जो निकल के आया वो कैसा लगा कमेंट करके बताना। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलता आपको अगला कोई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।